नमस्ते और मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दक्षिन पश्चिम चीन के कुनमिंग शहर से चाइना इस्टन फ्लाइप सोमवार को 29,000 फीट, 8,800 मीटर की उचाई पर उडान भर रही थी। जब यह अचानक एक पहारीक शेत्र में गिर गया। कुछ ही समय पहले यह एक प पचास फीट, 2400 मीटर तक गिरा दिया। अधिकारियों ने कहा है कि विमान की उचाई में तेजी से गिरावट देखने के बाद एक हवाई यातायात ने अंतरक ने कई बार पाइलटों से संपर्क करने की कोशिश की, लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। चीन के नागरिक देन प्रशासन के उप महानिदेशक हू जेन जी आंग ने शनिवार को एक सम्वाददाता सम्मेलन में कहा, चाइना इस्टन एरलाइन्स की उडान M.U.5735 के सभी 123 यात्रियों और चालक दलके 9 सदस्यों की 21 मार्च को मौत हो गई, 120 पीरितों की पहचान DNA पहचान द्वारा निर्धारित की गई है, मलबे, अवशेश और दूसरे ब्लैक बॉक्स की तलाश में निर्मान उत्खनन करताओं ने शनिवार को दुरगट नास्थल में खुदाई की, खोचकरताओं को बुधवार को कॉक्पिट वोयस रिकॉर्डर मिल गया लेकिन अभी तक फ्लाइट ड जारों का इस्तिमाल किया, मलबे और अन्य वस्तूओं को दर्जनों आयताकार, मिट्टी से सने प्लास्टिक के कंटेनरों में एकत किया गया था, पानी की निकासी के लिए पंपों का इस्तिमाल किया गया क्योंकि बारिश वाले गुई जोग शेत्र में कीचर की स्थिती न खोज में बाधा डाली। अधिकारियों ने कहा कि फोरेंसिक और आपराधिक जाच विशेशग्यों ने 114 यात्रियों और चालक दल के 6 सदस्यों की पहचान की पुष्टी की है। जो लगभग 7 साल पुराना था, उडान से पहले की सभी उडान योगिता आवशक्ताओं को पूरा करता था। आपदा ने राष्ट्रपती शी जिन पिंग से असामान्य रूप से तेजी से सार्वजनिक प्रतिक्रिया को उकसाया, जिन्हों ने इसके कारण की जाच का आद उडान फिर से शुरू करने की मंजूरी का इंतजार कर रहा है, जिसमें 2018 और 2019 में संयुक्त रूप से 346 लोग मारे गए थे। जिन्हों ने कहा कि वह हैरान थे और दुरगटना के कारणों की ततकाल जाच का आदेश दिया। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस तरह की और सामगरी के लिए मेरे चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना न भूले। देखने के लिए फिर से धन्यवाद।